नमस्कार दोस्तों, GYAN vishesh चैनल में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। हमारा देश भारतवर्ष अनेक विविध जड़ी बूटियों से भरा हुआ है। भारतवर्ष में अनेक प्रकार की चमत्कारिक और दुर्लभ जड़ी बूटियाँ पाई जाती है, जिसकी ज़्यादातर लोगों को पहचान नहीं होती या इसके गुणों को नहीं जानते। दोस्तों, इस वृक्ष को तो आपने कहीं ना कहीं जरूर देखा होगा। ये जो आप देख रहे हैं, ये Jangali badam का वृक्ष है। Jangali badam का वृक्ष भारत के सभी प्रांतों में उत्पन्न होता है। ये वृक्ष लगभग 50 से 60 फीट तक ऊंचा होता है। इसकी कई शाखाएं निकलती हैं और ये सदा हरित रहता है। दोस्तों, इसको अलग-अलग भाषाओं में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। हिंदी में देसी badam कहते हैं तथा Jangali badam से भी जानते हैं। ज़्यादातर भाषाओं में इसे देसी badam और Jangali badam से जानते हैं। इसका वैज्ञानिक नाम टेर्मिनेलिया कैटेपा है। इंडियन आमंड tree इसका अंग्रेजी नाम है। इस पर 15 से 20 सेंटीमीटर तक लंबे और 7 से 12 सेंटीमीटर चौड़े शाखाओं के अंत पर पत्र लगते हैं। ये पत्ते हरे रंग के होते हैं, लेकिन जब पक जाते हैं तब लाल रंग के हो जाते हैं। दोस्तों, इस प्रकार के अंडाकार और नुकीले तथा चपटे इसके फल होते हैं, जिसे Jangali badam कहते हैं। ये फल कच्ची अवस्था में हरे रंग के और पकने के बाद लाल और बैंगनी रंग के हो जाते हैं। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि लाइक करने के कोई हमें पैसे नहीं मिलते। आपके लाइक करने से हमारे वीडियो का मोटिवेशन आपको जाता है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन घंटे दबाने के बाद ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि जब भी हमारी कोई नई वीडियो अपलोड होती है तो इसकी नोटिफिकेशन आपको एक सेकंड के अंदर मिल सके। Jangali badam त्वचा रोगों की सबसे बड़ी औषधि है। इसके कोमल पत्रों के रस में से एक मलहम तैयार किया जाता है। ये मलहम गीली खुजली तथा कुष्ठ रोगों का नाश करती है। दोस्तों, Jangali badam के फल की गुठली को तोड़कर इसमें से गिरी निकाली जाती है। ये थोड़ी कसीली और मीठी होती है, लेकिन बहुत कामोत्तेजक होती है। ayurveda के अनुसार Jangali badam के गुणों की हम बात करें तो ये थोड़ी खट्टी, मधुर, कसेली, शीतल प्रकृति की और पित्त को मिटाने वाली होती है। इसके फलों को खाने से शुक्राणुओं की बढ़ोतरी होती है। इसकी छाल, पत्ते और कच्चे फल स्तंभक होते हैं। ये पाचक और मूत्रवर्धक होते हैं। इसकी छाल और पत्ते को पानी में उबालकर पीने से मूत्र खुलकर आता है और पेशाब की समस्याओं से छुटकारा मिलता है। इसके पके हुए फल खट्टे, मधुर और पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं। इसको खाने से पाचन शक्ति बढ़ती है। ये तीक्ष्ण तथा वाजीकर भी होते हैं। ये फल शरीर में बढ़े हुए पित्त को दूर करता है और आंतों के लिए काफ़ी फायदेमंद होते हैं। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि Jangali badam का उपयोग औषध कार्य में किस प्रकार से हम कर सकते हैं। अगर किसी को सिर में दर्द हो रहा हो तो इसके कोमल पत्तों का रस निकालकर एक से दो बूंदे नाक में डालने से सिर दर्द तुरंत खत्म होता है। इसके अलावा इसके कोमल पत्तों का रस निकालकर पीने से भी सिर का दर्द मिटता है। दोस्तों, सिर दर्द मिटाने के लिए इसका एक और प्रयोग है। इसके फल की गिरी को सरसों के तेल के साथ पीसकर सिर पर लगाए, इससे भी सिर दर्द मिटता है। दोस्तों, पेट की कई समस्याओं में ये Jangali badam उपयोगी होती है। इसके कोमल कोमल पत्तों का रस निकालकर दिन में तीन बार पीने से पेट का दर्द मिट जाता है। दोस्तों, इसके पत्तों के रस में थोड़ा काला नमक मिलाकर पीने से बहुत फायदा होता है। दोस्तों, अगर किसी को आमवात के कारण उत्पन्न होने वाले दर्द की समस्या है तो Jangali badam के ताजे पत्तों को पीसकर इसको लगाए, आमवात के कारण उत्पन्न होने वाला दर्द मिटता है। दोस्तों, ये वृक्ष की छाल भी बहुत लाभकारी होती है। इसकी छाल का क्वाथ बनाकर 15 से 20 मिली की मात्रा में मरीज को पिलाए, इससे सभी प्रकार के ज्वर में बहुत फायदा होता है। दोस्तों, Jangali badam सभी प्रकार के चर्मी विकारों को दूर करने में बहुत फायदेमंद होती है। इसके लिए Jangali badam के पत्र और छाल को पीसकर त्वचा पर लगाते रहे। कुछ दिनों के प्रयोग से सभी प्रकार के फोड़े, घाव और कुष्ठ में बहुत फायदा होता है। इसके अलावा इसके ताजे पत्तों का रस निकालकर खुजली और कोढ़ तथा दाद पर लगाने से ये जल्दी से खत्म भी हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की महत्वपूर्ण जानकारी। वीडियो पसंद आने पर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नई जानकारी के साथ।